नमस्कार, स्वराजर्चा पूद सेक्शन गोदें आपले सरवान समना पुरुआख स्वागत, आज आई अलिया है और गस्रे चे निमित्तानी काई स्पेशल रेसिपिया आज आई अपलेला दाख होना रहे मी आज अपनाला बेसन पूरी चे लाडू दाख होना रहे, आमचा कड़े दस्रे ला आवर्जुन बेसन पूरी चे लाडू बनावले जता बेसन पूरी चे लाडू सा नेवेद्धे देवीला दाखोला जातो दसरे चाद्युशी, मुझे चन्ना डाली चे पदर्थ तेद्युशी बनावले जातात, बेसन पूरी चे लाडू हा एक पारंपारिक लाडवा सा प्रकार आगे, अती शे सोप्पय पद्ध हती नी आणी परफेक्ट मेजर्मेंट में आई आई आज तुम्हाला ये लाडू बनावन दाखोला रहे, मैंच अगदी नव शिकन नी पहलें दजरी बनावले तरी सुक्णार नहीं, आज आई तुम्हाला किलो मदे तसे तुम्हाला कपा नी देखे ले बेसन चा लाडू सा प्रमाण स लाडू सा ठीकाइसा हित्ते लागते ते बगुया, आज में तुम्हाला कप आणी किलोग्राइम दोनी मदे प्रमाण संगना रहे, मनच आई ते वे जर तुम्हाला कड़े वजन काटा नसल तर तुम्ही या कपा नी सुद्धा ये लाडू अगदी परफेक्ट मोजू शक ता ता साथ अपलाला लागना रहे, चार कब बेशन, तर अरधा किलो बेशन अहां, आणी ये साखर, दोन कब साखर आणी वजनी मोजली तर अरधा किलो साखर, शुर्वा तीला आपन बेशन घिविया, किन्ची जाल सर बेशन पाईजे लडू करता, बेशना मदे थोड़ पूट भर मीट घालाईचा है, आथा पानी टाकून बेशन आपन भिजवन घिविया, आवशक्ते नूसार अपलाला थोड़ो थोड़ो पानी टाकून घट्ट गोला मलाईचा है, मी आमधे रंग वगरे काही घालार नहीं, पन तुमाला जर आवड़त सेल, तर खानेचा पिवड़ा रंगा तुमी आमधे वापरू शकता, पीट भिजवन घाला है, असा घट्ट सरस पीट भिजवलेल अपलाला, आणी एचा करता मूला एक कप पानी लागला, एक कप मुझे साधारन बोंशे पन्नास या मेल, वड़ो पानी लागला है, अपलाला है पूरीचा जे पीट है है, गट्ट सरस भिजवाईचा है, प्रत्यक बेसन नुसार देखिला पानाईचा अंदर्स थोड़ासा कमी अधिक हूँ शकतो, इकड़े तिकड़े हूँ शकतो त्या मुझे तुमाला लागल, तसा तुमी या मदे पानी गला, आता या मदे अगदी थोड़ा अपन तुपाचा हात लाउन हा गोड़ा अगदी एक सार्खा मलून गेऊ, चान व्यववस्तित हा गोड़ा मलून गेऊ, विज़े पूरे अगदी चान मौँ होतेल, आता अपलेला सधरन दाहा मिंटा सेथी, हा गोड़ा थोड़ा रेस्ट होने सेथी बाजुला ठिवन द अधरन दाहा मिंटा नंतर गोड़ा सार्खा करून गेऊ, आता याचे लाहन-लाहन गोड़े करू, या प्रमाने लाहन-लाहन गोड़े करून गेऊ, व्यवस्तित हाता वर गोड़ा उन ग्या, मुझे कड़े ने कापनार चिरिनार नहीं, इत्थे पोड़ पाटाला थोड़ो तूप लाउन ग्यू, मन्जे पूर्या लाटतान ना चिरिकटनार नहीं, तुम्चा कड़े पूरी प्रेस असल तर तुम्ही पूरी प्रेस ने देखे लिए पूर्या करू शकता, अपले लाव मध्यम, यह पूर्या लाटताई चाहे, खुब जाड नहीं, पर खुब पत्तल देखेल नहीं, फाली के सघ्makली मैं, फोली पैक्सा जड़ लाटाई चाहे, आता आशास कही पूर्या आमी लाटून गेतो इथे कही पूर्या आमी लाटून गेत लिया है आता ते आपन तोड़न गेऊ इथे पूर्या तड़ने चेटी आपन तूप गरम करून गेविया हे दोन से अमेल तूपा हे कपा ने मुझला साधारन सपट कपा से तूप विवस मध्यम ग्यास्वर पूर्या खर्पूस तड़ून ग्यू कुप मस्त लागता थे लाडू अमचे कड़े दस रहला या लाडून चास नेवेद्य असतो देवीला हर्वरेच डाली चा नेवेद्य बरेश धन करता थे मध्यम ग्यास्वर छान खमोंगा है पूर्या तड़ून ग्यास्वर खमोंगा है पूर्या तड़ून ग्याँ सर्व पूर्या तड़ून धल्या आपना हाता नी जरा जरा बारिक करून ग्यूँ अगदी खुब बारिक देखिल कराइचे नाहीं किंची त्रवाड अपलेला है पूर्या मिक्सर मधून काड़ून ग्याए यह थे थोड़ो थोड़ो मिश्रण अपन मिक्सर चा भांड़ून ग्यूँ एक त्रवाड वाटून ग्यूँ बगां आता शी रवाड शी शान प ही पूरेंची पाउडर ठेवा यह अपन पाउडर कोरून गितलिया है ही यह आता कोरडी वाटताता है मणून आपन थोड़ी तुपा मधे परतों ग्यूँ अपन लाडू बनावलान अंतर दूसरा द्यूशी ते लाडू खुब कोरडे वाटाईला ला लागतातात अड़ पूरी तढ़तान नाजर ती कुठे कच्ची राहिली असेल तर त्यासा कट एक कस्वट वास यह लाडून ना है तो तैमोले नेहीमी करता है मिश्रेण अपन जे पूर्या तढ़ू नूर लेला तूपा है तैमोधे परतून ग्यावा मंजे लाडू अगधि खमों गतर होत पूर्या तढ़ू नूर लेला गरम तूपा है चाने नी थोड़ो गाडून ग्यू अपन कही कर्ण स्थिल तरते निगुन जातेल अणि अथा अगधि मंदग आस्वर सधन पार्च मिंटा सथी अपलेला यह व्यवस्तित परताउन ग्याचा है असा परतल्या मोले है अगधि खुब कमी तुपात बनाव लेले लाडू मग गार जाले नंतर कि मा दूसरे दिवशी थोड़े मूरले नंतर खुब कोरडे वड़तात त्या मुड़े एवड़तू प्या लाडून अगधि परफेक्ट प्रमान है आता है मिश्रण व्योस्तित परतुन जाला खंवाँ पन जाला है आता आपन ऐका भांडया मन अधे काडून घूँ आता आपन पाक पुरून घू साखरे चाथी पनावने सेथी ये अपन अर्धा किलो मनजेज दोन कप साखर गित लिया है आई है दोन कप साखरे साथी अपलेला घट्ट गोई बंद पाक याच्छा कराईचा आस्तो त्या मुझे दोन कपा साथी पाउन कप पाणी अपन घळना रहो तुम्हाला ये मेल मदे देखिल पाणेचा प्रमाण देता है मैंजे पाक सुकुनार नहीं अता लाडूंची सव वाड ने सथी अणि याला छान सा रंग येने सथी इथे मी कही केशर कांड़े एक टीस्पून पाणे मदे बिजट थेवले होत्या त्या गालना रहे केशर गालने हे टोटली ओप्शनल आहे तुम्हे आयो जी थोड़ा खाणें सा रंग देखेल वापरू शकता मध्यमते मूठे गैस वर अपन हे ढवड़त रहू एवगा याला वैववस्ती तुकुली आली अता हाँ पाक जाला की ना इता सथी एक टेस्ट अपलेला करून बगाई चिया हे एका प्लेट मदे ये अपलेला थोड़ा थोड़ा गोड़ी पाक हवा हे अजुन थोड़ा वेड़ा शिजवन गाईचा हे एवगा आता चान बुंद बनतो आहे एक गोड़ी बन लिया हे अता पाक जाला यहा लाडू मुझे टाकाला है ततनी अता अपन हे पूर्यां सो मिश्राण यह मदे घलूया ग्याश्ची फ्लेम अगदी मन्द करा अ यह मदे एक ते दीर टे बस पुन बेदाने घलना रहे अ सदरन दोन टेबल स्पून काजू ब्रदाव अणी पिस्ता चे काप हे ओप्षणाल आहे तुम्ही तुम्हे आउडी चे कुटले ही ड्राइफ्रूट्स यह मदे घलू शकता माजी आजी आमधे चारोड़ा घलाई ची चारोड़ा देखिल खुब मस्ता लगता थे आमधे थोड़ी वेल ची पूड अगदी चीमुट भर जायक पड़ा ची पूड देखिल घलूए आता अपन ग्यास बंद करूँ अणि ही मिश्रान थोड़ा कोमट होने सथी आपन बाजूला ठेवन देऊ थोड़ा कोमट जाले नंतर अपलाला लाडू बढ़ाय चाहे बगाहे सा किती चान टेक्स्चर आला है अगदी बारिक मोती चूर चाला लाडू सरकाहे सा अधिरलन कोमट जले आपन आता अँछे लाडू बढ़ून घ्युतु तुम्माला आवड तिल्द त्या आकर अचे लाडू यह बढ़ा सबोगा अगदी हलके हलके हातना नी अपन आता यह लाडू क्योन घ्यू जाजता दाबूनों का वलके हलके हातना कितं करा हे बगा खुब छान लाडू जाला है ऐसा टेक्स्चर बगा अगदी मोती सुर्चा लाडू प्रमाणे आता अशे सर्व लाडू अमी वडून गे तो लाडू तयार है हे बगा चान मस्त कणिदार अशे हे लाडू जाला है तुम्हाला एक लाडू में फोडून दाखोते आत मदे देखेल बगा चान मोँ अणी लुसलूशित अशे हे लाडू आहे दिलेले साहित्या मदे मध्य माकराचे सधरन पस्तिस लाडू होताथ हे लाडू कोरडे डबय मदे ठेवा पास्ते सहा दिवस देखिल मस्त टिकताथ आता नियोशिकें से टेक खास टीप देना रहे मजे जलना पाकाचा अंदाज येत नहीं तांचे सथी तुमचा पाक जर बिघड लातर काय कराईचा जर हे लाडू सा मिश्रन कोरडे जाल लाडू वळता आले नहीं तर या मदे एक ते दोन टेबल स्पून गरम पाणी घाला उकड़ी सा पाणी गाला मिश्रन वेवस्ति मिक्स करा आणी लाडू वळा किवा लाडू से मिश्रन जर सैलसर जाला पाक कच्सा राहिला तहे मिश्रन सैलसर होता मग लाडू वळता येत नहीं अशाय वळी ते मिश्रन पुना कड़ाई मदे थोड़ा वेवा साथी परता उन गया और थोड़ा कोमट जाला नंतर लाडू जरूर बनवा, दीलेला प्रमाना, दीड किलो वजना चे लाडू बनता जानना बिजनेस मनुन है लाडू सा वेवसाय कराई सा है हैंचे साथी देखिल अब दीप परिपूर्ण आमी सर्वा टीप्स देना सा प्रयतना केला है मैंचे अरधा केलो बेसना मदे वजनी किती लाडू होता तक इवा नगा मदे किती लाडू होता ते सर्वा तुम्हाला संगित ला है या प्रकारे लाडू तुम्ही नक्की करून बगा आई ची रेसिपी यानी टीप्स आवड ले अस्तील ता रेसिपी ला लाइक करायला वो शेर करायला विस्तुरू नका माझे चानल ला सुद्धा नक्की सब्सक्राइब करा अशी से चाल सी रेसिपी ग्योन बेटोया स्वराजाट चा पुट्चा वागा मदे तो परेंता सबी दीखा अणिमी रोगी रहा